दादी नानी ने बताए कमाल के रसोई टिप्स। नंबर एक, आलू उबालते समय नमक और नींबू का टुकड़ा डालने से कुकर अंदर से काला नहीं होता और आलू के छिलके भी जल्दी निकलते हैं। नंबर दो, पूड़ी के आटे में चुटकी भर शक्कर डालने से पूड़ियाँ काफ़ी देर तक फूली हुई बनी रहती हैं और पूड़ी खाने में भी स्वादिष्ट लगती है। नंबर तीन, पकौड़ों के लिए बैटर बनाते समय उसमें थोड़ा सा चावल का आटा या सूजी मिला दें, पकोड़े ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। नंबर चार, केले का गुच्छा लटका कर रखने से केला पाँच से छः दिनों तक खराब नहीं होगा। नंबर पाँच, पूड़ियों को बेल कर फ्राई करने से पहले अगर उसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें तो पूड़ी फ्राई करते समय तेल कम सोखेगी। नंबर छः, सूजी का हलवा बनाते समय उसमें एक चम्मच बेसन मिला दें, इससे हलवे का स्वाद दोगुना हो जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।